नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Samsung Galaxy A03s है, A03 core है या कोई और मॉडल है, तो यहाँ पे आप back button change कैसे कर सकते हैं। यानी कि back button आपको लेफ़्ट साइड में सेट करना है या फिर लेफ़्ट साइड से आपको राइट साइड में सेट करना है back button. तो back button का पोजीशन या लेआउट चेंज करने के लिए चले जाएंगे आप सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले पे आपको क्लिक करना है। डिस्प्ले पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे, सबसे नीचे आपको यहाँ पे नेविगेशन बार का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लेफ़्ट साइड में आपका back button चला जाएगा। लेफ़्ट ही है, अगर आप लेफ़्ट हैंड से फ़ोन यूज़ करते हैं तो आप इसको क्लिक कर लेंगे back button लेफ़्ट हैंड पे। और राइट साइड में करना है तो राइट साइड के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो राइट साइड में आपका back button शो होने लग जाएगा। ठीक है, तो इस टाइप से आप यहाँ पे चेंज कर लीजिएगा इसका लेआउट जहाँ पे आपको सेट करना है। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।